भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को चेतावनी। कहा, मुस्लिम समुदाय के बारे में ना करे अभद्र बातें और अभद्र टिप्पणी। जी हाँ साथियों, मैं हूँ हितेश और आप देख रहे the think. 2024 के चुनाव को लेकर के हर वो पार्टी अपनी ज़मीन मजबूत करने के लिए लगी हुई है, जिसके वजह से इस देश के तमाम एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक समुदाय के जो वोट है वो बड़े मायने रखते हैं। और इस बात के लिए हर वो तमाम पार्टी उन जनता के कदमों में जा कर के गिरने का काम करती है जिनको पाँच साल तक के वो कभी पूछते भी नहीं है। आपको याद होगा कि पिछले चुनाव में दलितों का वोट लेने के लिए इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दलितों के पैर धुले थे, पैर धोए थे, साथ ही दलितों के घर में खाना खाया था और बताया था कि मैं इस देश में दलितों का कितना ख्याल रखता हूँ, दलित समुदाय का कितना हितैषी हूँ। उस तरीके से ही आज नरेंद्र मोदी जी का यह स्टेटमेंट जनता के सामने आया है। उन्होंने कहा है कि मुस्लिम समुदाय के बारे में जो भारतीय जनता पार्टी के नेता है और तमाम कार्यकर्ता लोग हैं जो अभद्र टिप्पणी करते हैं और उनके खिलाफ बुरा भला बोलते हैं, वो उन्होंने बंद कर देना चाहिए। क्या ये 2024 के चुनाव को लेकर के मुस्लिमों के वोट को लेकर के राजनीति वाली बात तो नहीं है? ये समझना होगा, क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी जिनकी राजनीति मुसलमान, पठान और बिना पाकिस्तान के नहीं हो सकती, उनके जो नेता है वो कहीं ना कहीं मुस्लिमों के लिए प्यार दिखा रहे हैं, मुस्लिमों के लिए कहीं ना कहीं उनके दिल में लगाव पैदा हो चुका है। सोचने और समझने वाली बात है कि जो लोग, जो भारतीय जनता पार्टी के नेता आए दिन मुसलमानों को टारगेट करते हैं, चाहे फिर वो फिल्म को लेकर के हो, चाहे फिर वो अन्य किसी मुद्दे को लेकर के हो, हर बात के लिए मुस्लिमों को जिम्मेदार ठहराने वाले इस देश के तमाम हिंदूवादी संगठन जो कि हमेशा मुस्लिमों के ऊपर बात करते हैं, उनके नेता ने, मतलब कि भारतीय जनता पार्टी और इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह बात कही है कि मुस्लिम नेताओं के, मुस्लिम समाज के बारे में भारतीय जनता पार्टी के नेता लोग जो है अभद्र भाषा का उपयोग ना करें या फिर उनके खिलाफ गलत ना बोले। इसके ऊपर तमाम भारतीय जनता पार्टी के लोगों के मुंह पर यह तमाचा हो चुका है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जो कि इस देश में देश के प्रधानमंत्री है, उनके आगे जो है किसी भी लोगों की नहीं चलती कि और किसी नेता की नहीं चलती। लेकिन इस देश में तमाम राजनीति करने वाले लोग जो चाहते कि इस देश में हिंदू मुस्लिम की बात हो, मुसलमान को टारगेट किया जाए, मुसलमानों को धर्म के नाम पर हिंदुओं को एक करके मुसलमानों को टारगेट करके मारा जाए, पीटा जाए, और ये जो हिंसा की बात करते हैं इन लोगों के ऊपर ये बड़ा तमाचा है। अब ये नरेंद्र मोदी जी की 2024 को लेकर के सियासी प्लानिंग भी हो सकती है, या फिर मुस्लिमों के वोट को हासिल करने के लिए ये मोदी जी का कोई नया चेहरा भी हो सकता है, ये कहना अभी आ, सही नहीं होगा कि नरेंद्र मोदी जी के दिल में मुस्लिमों के लिए प्यार उमड़ पड़ा है, लेकिन ये उन तमाम न्यूज़ और टीवी मीडिया वालों के लिए भी बहुत बड़ी खबर है जो रात दिन अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए, जो रात दिन अपने चैनल का नाम बड़ा करने के लिए और रात दिन पैसा ऐंठने के लिए हिंदू और मुसलमान की बात करते हैं, भारत और पाकिस्तान की बात करते हैं, राम रहीम की बात करते हैं और पठान की बात करते हैं। आपको पता होगा कि इस देश में पिछले कुछ दिनों से दीपिका के बिकनी के ऊपर बात हो रही थी, शाहरुख खान के पठान फिल्म की बात हो रही थी। दरअसल इनको पठान से प्रॉब्लम नहीं है, दरअसल इनको दीपिका के बिकनी से प्रॉब्लम नहीं है, दरअसल इनको प्रॉब्लम है शाहरुख खान से, जिसके पीछे जो है खान सरनेम लगी हुई है और जिसका धर्म मुसलमान है। आपको बता दें कि इस देश में जो राजनीति होती है उस राजनीति के मायने यह होते हैं कि इस किसी न किसी धर्म को टारगेट करके हिंदुओं को एक किया जाए और हिंदुओं की आस्था को शीर्ष स्थान पर रख करके जो राजनीति इस देश में भारतीय जनता पार्टी कर रही है वो इस देश से कहीं अनछुपी नहीं है। ये समझना होगा उन तमाम देश के लोगों को, उन तमाम नागरिकों को कि जिस तरीके से पीएम नरेंद्र मोदी जी ने इस देश के भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता और कार्यकर्ताओं को जो इशारा दिया है, जो उन्होंने एक सिग, जो उन्होंने सिग्नल दिया है कि इस देश में मुस्लिमों के खिलाफ आप गलत बातें नहीं बोलिए, तो आज आप सोचिए कि इस देश में तमाम मीडिया, तमाम टीवी चैनल हमेशा जो कि मोदी जी के नाम, मोदी जी के नाम का प्रोपोगंडा लगाते चलती थी, वो आज कभी मुस्लिमों के लिए मोदी जी ने यह बात कही है, इस बात को अपने टीवी चैनल पर दिखा रहे हैं। जी बिल्कुल नहीं, वो इसलिए नहीं दिखा रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं आ, उनकी जो टीआरपी है उस टीआरपी में हिंदू को हिंदुओं को खतरे में नहीं दिखाया जा रहा है, बल्कि मुसलमानों की सिक्योरिटी की बात खुद नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। ये कहीं ना कहीं एक समझदारी की और मसले की बात है। देश में तमाम जो राजनीति है वो सिर्फ मुसलमानों को सेंटर पॉइंट में रख के होती है, चाहे फिर वो आरएसएस के बड़े नेता हो, चाहे फिर वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हो, हमेशा से ही उनके जो स्टेटमेंट है वो मुस्लिम विरोधी रहते हैं और दलित विरोधी रहते हैं। दलित विरोधी तो नहीं बोल सकते क्योंकि ये जो राजनीति है इनकी, आ, ये ये लोग जो है राजनीति मुस्लिमों से, मुस्लिमों के खिलाफ में जो है ये ओपन बातें बोलते हैं और दलितों के खिलाफ ये छुपा एजेंडा चलाते हैं और इसीलिए ये जो है दलित प्रो दिखने का काम करते हैं। लेकिन हमेशा से जो इनके मुद्दे रहते हैं वो दलितों को तमाम मारने और पीटने के मुद्दे रहते हैं। इस देश में तमाम जो बड़ा मुद्दा है सिर्फ इस देश की राजनीति को लेकर के और राजनीति को केंद्र बिंदु बना करके मुस्लिमों को जिस तरीके से टारगेट किया जाता है और भारतीय जनता पार्टी के चाहे फिर वो आए छोटे बड़े नेता हो, चाहे फिर वो हिंदू धर्म से रिलेटेड उनके जो सांसद हो या फिर हिंदू धर्म का प्रचार करने करने वाले जो आरएसएस के जो लोग हो, ये हमेशा से ही मुस्लिमों के खिलाफ में जिस तरीके से बातें बोल रहे हैं, बोलते हैं और बोलते आए हैं, ये कहीं ना कहीं सोचने की बात है कि सिर्फ धर्म की राजनीति इस देश में कब तक के चलेगी। लेकिन इस देश में उन तमाम लोगों के ऊपर नरेंद्र मोदी जी ने तमाचा मार दिया है और ये बता दिया है कि अभी जो है आप फिलहाल में मुस्लिमों को गाली नहीं दे सकते, क्योंकि 24 का इलेक्शन नज़दीक आ रहा है और इस तब तक के लिए आपको शांत होना पड़ेगा, तब तक के लिए आपको बिल में छुपना पड़ेगा। इस तरीके का जो काम है, इस तरीके की जो राजनीति है, वो भारतीय जनता पार्टी हमेशा से ही चलाते हुए आती रही है। और इस देश में जो है तमाम जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनको उनके आ, लिए जिस तरीके का स्टेटमेंट नरेंद्र मोदी जी ने दिया है, तो ये उनके राजनीति से रिलेटेड है। ये चाहते हैं कि मुस्लिम मुझे वोट करें, मुस्लिम समुदाय के लोग जो है अगर मुझे वोट करते तो फिर से 2024 में जो सियासी रणनीति होगी, जो राजनीति होगी, फिर से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में सत्ता में आने का काम करेगी। क्योंकि इस देश में तमाम उस समुदाय के वोट मायने रखते हैं जो इस देश के निवासी है, जो इस देश के नागरिक है, उन सभी के वोट इस देश में मायने रखते हैं, चाहे फिर वो छोटा हो, चाहे फिर वो बड़ा हो, चाहे फिर वो अमीर हो, चाहे फिर वो गरीब हो, चाहे फिर वो किसी भी धर्म का व्यक्ति हो। क्योंकि इस देश की राजनीति जात से जुड़ी है, धर्म से जुड़ी है, जो कि इस देश के सभी लोगों के लिए बहुत मायने रखती है। जो लोग वो बोलते हैं कि इस देश में जातिवाद खत्म हो चुका है, उसको उनको बता दे कि इस देश में सिर्फ जात की और धर्म की राजनीति कई वर्षों से चली हुई आ रही है। आपको बता दें कि मंडल कमीशन जब इस देश में आता है तो इस देश में राम मंदिर के मुद्दों को राम मंदिर के मुद्दों को सामने लाया जाता है, हिंदुत्व के मुद्दे को सामने लाता है और ओबीसी के मुद्दे को दबाया जाता है। बाबरी मस्जिद का भी जो मसला है उन, वो उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे से हमेशा से चल रहा है और अभी तक के वो चलता हुआ आया है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से मुस्लिमों के बारे में ये लोग राजनीति करते थे, उनके खिलाफ में हिंदुत्व का जो एजेंडा वो चलाते थे, हिंदू खतरे में है, इस तरीके की जो राजनीति करते थे। और आज मुस्लिमों के बारे में, मुस्लिमों के पक्ष में भी बोल सकते हैं आप, इस तरीके का स्टेटमेंट नरेंद्र मोदी जी जो कि प्रधानमंत्री है, जो कि वो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता है और देश के प्रधानमंत्री है, उन्होंने इस तरीके का स्टेटमेंट दिया है। तो ये कहीं ना कहीं उन लोगों के ऊपर जो आए दिन मुस्लिमों को गाली देते हैं, आए दिन मुसलमानों के नाम से जो है दंगे फसाद करवाने की सोचते हैं, जो चाहते हैं कि मुद्दा जानबूझ के जो हिंदू और मुसलमान का बने और मुसलमानों के खिलाफ जो है जहर उगलने का काम इस देश में तमाम लोग करते हैं, इन लोगों के लिए ये तमाचा होगा। क्योंकि खुद नरेंद्र मोदी जी ने बोला है कि इस देश में आप जो है मतलब कि भारतीय जनता पार्टी के तमाम कार्यकर्ता, तमाम नेतागण और जितने भी आरएसएस और हिंदुत्ववादी विचारधारा में विश्वास रखते हैं, उन तमाम लोगों को नरेंद्र मोदी जी ने यह बात कही है कि आप मुस्लिमों के खिलाफ में बात ना करें। अब उन लोगों की दुकानदारी कैसे चलेगी, अब उन लोगों की बात कैसे आगे बढ़ेगी जो लोग टीवी चैनलों के माध्यम से, जो न्यूज़ चैनल हो, जो न्यूज़ एंकर हो, जो रात दिन हिंदू और मुसलमान करते हैं, जो रात दिन मुसलमानों के खिलाफ जहर निगलने का काम करते हैं, उगलने का काम करते हैं, इस तरीके की जो राजनीति है जो देश में हो रही है उसके खिलाफ में जो तमाम जो मुस्लिम समुदाय के जो लोग हैं उनके खिलाफ में जिस तरीके की टीआरपी बढ़ाने के लिए जिस तरीके से इस देश में मीडिया वाले काम करते हैं, इस देश में गोदी मीडिया जिस तरीके से काम करता है, उनके मुंह पर यह बहुत बड़ा तमाचा है। इस बारे में साथियों आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। बने रहे the think के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।